देखो अभी बहुत ज्यादा ध्यान से सुनो, मैंने अभी आपको क्या बताया कि बच्चों ये वाला एग्जाम्पल लिया था। अब मैं देखो कितने जल्दी आप मैकेनिज्म की तरफ जा रहे हैं जीओसी पढ़ते पढ़ते, एक एक चीज को आपको ध्यान से सीखना है, आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे फ्लोरीन है और यहाँ पे क्लोरीन है, और मान लो कोई निगेटिव चार्ज स्पेसीज है बच्चों, और मैं आपसे बताऊं इसका एंटी बॉन्डिंग होगा, ये बॉन्डिंग है तो ये होगा आपका एबीएमओ, ये बॉन्डिंग है तो ये बीएमओ है तो ये आपका होगा, इसका, इसका होगा ये, इस वाले बॉन्ड का ये होगा एबीएमओ। चलो ये एबीएमओ की बातें छोड़ो, आप सबको समझ में आ रहा होगा कि अटैक एबीएमओ में होगा। अब मुझे बताओ, क्वेश्चन उठता है सर इस निगेटिव चार्ज का अटैक फ्लोरीन वाले कार्बन पे, फ्लोरीन वाले कार्बन पे जल्दी होगा या बच्चों इस निगेटिव का अटैक क्लोरीन वाले कार्बन पे जल्दी होगा? बताओ यार मैसेज करके। तो आप बोलोगे सर फ्लोरीन ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन ऊपर खींचेगा। ध्यान से सुनो मैं क्या बता रहा हूं, सुनना अच्छे से बच्चों। फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रॉन ऊपर खींचेगा तो इस कार्बन पे ज्यादा पॉजिटिव चार्ज आएगा। अगर ज्यादा पॉजिटिव चार्ज आएगा तो बच्चों इस निगेटिव का अटैक भी इस ऑर्बिटल में ज्यादा फास्ट होगा, तो ये पाथ फास्ट होगा as compare to this path. यानी कि जब कोई निगेटिव चार्ज स्पेसीज आके अटैक करेगी तो वो फर्स्ट पाथ को प्रिफर करेंगी as compare to second path. चलो बच्चों थोड़ा आगे बढ़ता हूं मैं, बच्चों थोड़ा सा आगे बढ़ता हूं, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनने की कोशिश करो और बताओ। Double bond C H fluorine है इधर और यहाँ पे आप मुझे बताओ मेरा निगेटिव चार्ज इस वाले कार्बन पे अटैक करेगा या इस वाले कार्बन पे अटैक करेगा? कार्बन नंबर ए और कार्बन नंबर बी। बोलो आप मैसेज करके बताओ ए या बी पे किस पे अटैक करेगा, बताओ रे सब। मेरा निगेटिव चार्ज किस कार्बन पे अटैक करेगा? तो आप बोलोगे सर ये फ्लोरीन है ना, ये बहुत खतरनाक लोग है ये सर, इस पे निगेटिव यहाँ पे भर भर के पॉजिटिव चार्ज लाएंगे तो ये निगेटिव का अटैक यहाँ पे होगा, यहाँ पे नहीं होगा। क्या आप सभी को एक चीज समझ में आ रही है? अगर आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अच्छे से आती हो, बच्चों ध्यान से सुनना, अगर आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अच्छे से आती हो तो सबसे पहले चीज आपको अटैक समझ में आएगा। बच्चों आपको अटैक समझ में आएगा कि कहाँ पे अटैक करना है और कहाँ पे अटैक नहीं करना। जब इंटरेस्टिंग बात तो तब आते है कि जब यहाँ पे मैं एन एच ले लूं, एन एच टू ले लूं और यहाँ पे मैं लूं क्लोरीन, अब आएगा मजा।
अब बताओ निगेटिव चार्ज कहाँ पे अटैक करेगा? तो बहुत बच्चे सीधे क्लोरीन पे अटैक करते हैं, लेकिन क्या आपने एक और चीज देखी, क्या आपने एक और चीज देखी सर कि सर जी इधर आपका नाइट्रोजन है, तो सर नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 3.0 होती है और क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आपकी 2.9 होती है। तो आप बोलोगे सर ये एग्जाम्पल ले रहा हूँ, इसको कोई ज्यादा दिल पे मत लो, ठीक है। मैं आपको एक कंसेप्ट पढ़ा रहा हूँ, तो अटैक होगा सर यहाँ पे, यहाँ पे N2 लगा दूंगा मैं, N2 nitrogen, N2 nitrogen gas लगा दूं, तो आप बोलोगे सर यहाँ से नाइट्रोजन गैस निकल जाएंगी। तो क्या आप सभी को समझ में आया कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेस पे हम एक चीज डिफाइन कर सकते हैं कि किसी निगेटिव चार्ज का अटैक कहाँ पे होगा और कहाँ पे नहीं होगा। बच्चों मैसेज करके बताओ, क्या सबको क्लियर है? सबके सब मैसेज करके बताओ, ये अटैक वाली बात सबको समझ में आई? बहुत अच्छी बात है। दूसरी बात सुनो अभी अच्छे से, आप मैं पढ़ाऊंगा, हाँ बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। देखो आज मैं तुम्हें दो चीजें पढ़ाऊंगा, रिएजेंट पढ़ाऊंगा, एक इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, ठीक है ना, रिएजेंट का इंट्रोडक्शन है, इंपॉर्टेंट बात है। देखो एक तो होता है बच्चों इलेक्ट्रोफाइल, पढ़ा होगा या नहीं भी पढ़ा फिर भी देखो, इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है ना, एक मिनट, हाँ एक होता है इलेक्ट्रोफाइल और बच्चों दूसरा होता है आप सबको पता होगा न्यूक्लियोफाइल। आज मैं आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें बता रहा हूँ जीओसी के फर्स्ट लेक्चर में, क्योंकि धीरे-धीरे आगे जाएंगे तो कॉम्प्लिकेशन बढ़ेंगे और ये चीजें हमें काम आएंगी। देखो अब मैं बताता हूँ इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है। तो सबसे पहले बात, इलेक्ट्रोफाइल बोले तो इलेक्ट्रॉन लविंग, जो इलेक्ट्रॉन लविंग होता है। और बच्चों न्यूक्लियोफाइल बोले तो क्या, आप बोलोगे सर जो चीज न्यूक्लियस लविंग होती है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस लविंग, एनयू मतलब न्यूक्लियस और लविंग लिख देता हूं आगे, लविंग, ठीक है ना। चलो अब थोड़ा और ध्यान से सुनना, थोड़ा और ध्यान से इन चीजों को देखो। इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल की मैं कहानी थोड़ा और इलोबरेट कर देता हूं बच्चों, ध्यान से सुनना। देखो इलेक्ट्रॉन लविंग का मतलब होता है सर अगर ये इलेक्ट्रॉन को लव करती है, ये कौन, इलेक्ट्रोफाइल, तो इस पे कौन सा चार्ज होगा सर? सर इलेक्ट्रोफाइल पे हमेशा एक चार्ज होगा, that is positive, जो कि इलेक्ट्रॉन लविंग है। क्या सबको इलेक्ट्रोफाइल का मतलब समझ में आया? बताओ जल्दी बताओ, हाँ या हम्म। सर न्यूक्लियोफाइल वो चीज होती है which is nucleus loving. अरे न्यूक्लियस लविंग बोले तो सर न्यूक्लियस पे पॉजिटिव चार्ज होता है, यानी कि ये न्यूक्लियस लविंग है, यानी कि न्यूक्लियोफाइल पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, निगेटिव चार्ज, न्यूक्लियोफाइल पे आ जाएगा निगेटिव चार्ज। अब थोड़ा ध्यान से सुनो, अब थोड़ा सा ध्यान से सुनना मेरी बातों को। देखो मान लो मेरे पास NO2 plus है, ये वाली एक चीज है। अभी इसको ज्यादा डिटेल में मत जाओ, इनको पढ़ाऊंगा मैं और अच्छे से नाम, नाम वगैरह। और दूसरा मेरे पास बच्चों Cl minus है, तो आप बोलोगे सर ये पॉजिटिव चार्ज है और इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, इलेक्ट्रॉन लविंग, यानी कि इसको मैं बोलूंगा इलेक्ट्रोफाइल। ये सर इस पे निगेटिव चार्ज है तो सर इसको पॉजिटिव चाहिए, इसको न्यूक्लियस चाहिए, तो इसको मैं बोलूंगा न्यूक्लियोफाइल, वो निगेटिव होती है। क्या आपको इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल का मतलब समझ में आया? सिंपल बोलूं, जिस पे पॉजिटिव चार्ज वो आपका इलेक्ट्रोफाइल, जिस पे निगेटिव चार्ज वो आपका न्यूक्लियोफाइल। बच्चों समझ में आया सबको? हाँ या ना? हाँ या ना, जल्दी बताओ। हाँ, थोड़ा और अच्छे से, मान लो मेरे ये कार्बन चेन है और यहाँ पे मान लो मेरे पास कोई फ्लोरीन है, क्लोरीन है। अब यहाँ पे मैं मेरा क्या लेके आऊंगा, तो अब मैं लेके आऊंगा यहाँ पे मेरा न्यूक्लियोफाइल। अरे मजा आ जाएगा। तो ये न्यूक्लियोफाइल लेके आया मैं, और आपने बोला सर कहाँ पे अटैक करूं, तो इस कार्बन पे अटैक करूंगा और इस सेंटर को बोला जाता है, ध्यान से सुनना, इस सेंटर पे कौन सा चार्ज आएगा बच्चों? सर पॉजिटिव चार्ज आएगा जिस पे न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा। समझ में आया सबको? अरे सर ये चार्ज तो पॉजिटिव है, जिस पे न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, इस सेंटर को बोला जाता है न्यूक्लियोफिलिक सेंटर। इस सेंटर को बोला जाता है न्यूक्लियोफिलिक सेंटर। जिस सेंटर पे हमारा न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा उस सेंटर को बोला जाता है न्यूक्लियोफिलिक सेंटर। और यहां से ये वाली चीज दफा हो जाएंगी, निकल जाएगा, क्लोरीन निकल जाएगा Cl minus की फॉर्म में। एक एक चीज पे ध्यान देना, अब कैसे निकलेंगे आगे पढ़ेंगे वो। क्लोरीन यहां से निकल जाएगा और जो निकलने वाली चीज है उसको हम बोलेंगे लिविंग ग्रुप, उसको हम बोलेंगे लिविंग ग्रुप। क्या आप सभी को एक एक चीज का मतलब समझ में आ रहा है? थोड़ा थोड़ा, इत्तू सा इत्तू सा। सर जो अटैक करेगा निगेटिव चार्ज वाला न्यूक्लियोफाइल, जहां पे अटैक करेगा न्यूक्लियोफिलिक सेंटर, और जो निकल के जाएगा लिविंग ग्रुप। क्या आप तीन, आपको ये तीन चीजों का मतलब समझ में आया? न्यूक्लियोफिलिक सेंटर, न्यूक्लियोफाइल और लिविंग ग्रुप। अब आगे देखो, थोड़ा आगे देखो। सर मान लो किसी के पास निगेटिव चार्ज है, मान लो ये निगेटिव चार्ज है, मैं अभी पूरा डिटेल नहीं पढ़ा रहा, बस एक चीज देखो। और मान लो मेरे पास H plus है, मान लो मेरे पास यहाँ पे H plus है, हाइड्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज है, तो आप बोलोगे सर ये कौन हो गया मेरा? सर ये हो गया मेरा इलेक्ट्रोफाइल, और सर इस पे कौन अटैक करेगा? या फिर मैं ये देखो ये किस पे अटैक करे, अब ये इलेक्ट्रोफाइल है, ध्यान से सुनना बच्चों, ये इलेक्ट्रोफाइल है और ये इलेक्ट्रोफाइल देखो कोई भी किसी पे भी अटैक कर सकता है, don't worry. Electrophile कहां पे अटैक करेगा अभी H plus यहां पे अटैक करेगा बच्चों, समझ में आया? और इस सेंटर को मैं बोलूंगा, इस सेंटर को मैं बोलूंगा इलेक्ट्रोफिलिक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर, जहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल, जहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है, जहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल बोले तो electron loving, H plus is electron loving species, that's why H plus is known as electrophile. जहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा उस सेंटर को हम बोलेंगे इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर। बच्चों क्या सभी को electrophilic centre, nucleophilic centre, electrophile और न्यूक्लियोफाइल समझ में आए? मैसेज करो हाँ या ना। देखो अभी मैंने बताया, हाँ तो याद रखना, अभी खतरनाक चीज बता रहा हूँ मैं, आप ध्यान देना इन चीजों पे। देखो मान लो यहाँ पे क्लोरीन है और ये आपका अल्किल हैलाइड, ये अल्किल हैलाइड है, आप सबको पता है। अरे माइक बंद कर दो, ठीक है ना। ये आपका अल्किल हैलाइड है, ये आपको सबको पता है ना हैलाइड। देखो यहाँ पे एक हाइड्रोजन मैंने क्लोरीन से रिप्लेस किया, अरे ये देखो इसको अच्छे से लिख दूं, C H three C H two C H two C L. तो आप बोलोगे सर ध्यान देना, ये हमारा मान लो रिएक्टेंट है, मान लो ये हमारा, सॉरी देखो यहाँ पे मैं लिख देता हूं, मैं कुछ रिएजेंट की बात कर लेता हूं यहाँ पे थोड़े बहुत, आपको एक आइडिया दे रहा हूं मैं। रिएजेंट में मैंने बोला था बच्चों, बच्चों रिएजेंट में दो पार्ट होते हैं, कौन कौन से पार्ट होते हैं सर? एक होता है इलेक्ट्रोफाइल और बच्चों दूसरा होता है न्यूक्लियोफाइल। अब कुछ बच्चों को इनका मीनिंग समझ में नहीं आता। मान लो किसी HCl reagent है, देखो HCl एक रिएजेंट है, एसिड एक रिएजेंट है, तो अगर मैं HCl को ब्रेक करूं तो HCl आपका जो रिएजेंट है, जो आपका रिएजेंट है, ये एक तो H plus में टूटेगा और Cl minus में टूटेगा। तो आप बोलोगे सर रिएजेंट का एक पार्ट होता है आपका इलेक्ट्रोफाइल और बच्चों दूसरा पार्ट होता है आपका न्यूक्लियोफाइल। क्या आप सभी को आप ज्यादा अच्छे से क्लियर है रिएजेंट के दो पार्ट, इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल। मैसेज करो हाँ या ना, सब मैसेज करके बताओ हाँ या ना, बताओ रे। रिएजेंट के दो पार्ट, इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल। थोड़ा और एक और एग्जांपल मैं ले लेता हूँ, यहाँ पे रिएजेंट ले लेता हूँ मैं, कोई L I A L H four, ये मान लो रिएजेंट, ज्यादा डिटेल इसको टेंशन मत लो, बस आपको जो चीज सीखने ध्यान दो। सर ये हमारा रिएजेंट है सर, इसका ये वाला पार्ट आपका हो जाएगा इलेक्ट्रोफाइल सर जी, और बच्चों ये वाला पार्ट आपका हो जाएगा न्यूक्लियोफाइल। बच्चों क्लियर है? मैसेज करो हाँ या ना, बस एक बार बता दो हाँ या ना।
हाँ, और देखो एक बात ध्यान से सुनना, जनरली इलेक्ट्रोस्टैटिक रिएक्शन करते हैं हम, मतलब बस आपको पूरे रिएक्शन में एक ही चीज करनी पड़ती है, जो प्लस है वो माइनस के साथ जोड़ दो और जो माइनस है वो प्लस के साथ जोड़ दो। यानी कि आपको पूरे मैकेन जो भी हम केमिकल रिएक्शन आगे पढ़ेंगे आपको एक ही चीज करनी पड़ेगी। लेकिन हाँ याद रखना बेसिक चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। आपको हाँ आप सभी को एक एक छोटी छोटी चीजों पे ध्यान देना पड़ता है कि देखो अभी सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से हम कैसे पता लगा सकते हैं कि कौन किस पे अटैक करेगा, ठीक है ना बच्चों। सबसे पहले तो हमने ये पता लगाया कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से हम कैसे पता लगाए कि कौन किस पे अटैक करेगा। चलो अटैक करेगा तो कौन अटैक कर रहा है उसका नाम क्या, किस पे अटैक कर रहा है उसका नाम क्या, तो वो मैंने पढ़ाया आपको इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल। इलेक्ट्रोफिल जहां पे इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर बच्चों, जहां पे न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा न्यूक्लियोफिलिक सेंटर। क्या अभी सबको समझ में आया कि एक्चुअल में क्या चलने वाला है? रिएजेंट के दो पार्ट होते हैं, एक होता है पॉजिटिवली चार्ज पार्ट, दूसरा होता है निगेटिवली चार्ज पार्ट। अब बहुत समझकर इस चीज को देखो। अब एक और चीज मैं आपको बता दूं बच्चों, यहाँ पे क्लोरीन था, क्लोरीन था, इसके साथ मान लो मैंने, मान लो मैंने इसके साथ एच सी एल ऐड कर दिया। अब आप मुझे बताना, देखना अच्छे से, सर ये आपका हो गया रिएजेंट। अब देखो ये आपका हो गया रिएजेंट, बहुत अच्छे सर ये हो गया आपका, इसको क्या बोलूं सर फिर? सर मैं इसको बोलूंगा जिस पे रिएजेंट अटैक करेगा उस चीज को बोलूंगा, फंक्शनल ग्रुप को मैं बोलूंगा सबस्ट्रेट, उसको बोलूंगा मैं सबस्ट्रेट। तो सबसे पहला क्वेश्चन मैं प-, बताते चलूंगा रिएजेंट कौन है सबस्ट्रेट कौन है, स्टार्टिंग स्टार्टिंग बाद में आपको आदत हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको समझ में आया जिस पे रिएजेंट अटैक करेगा, आय हाय, जिस पे रिएजेंट अटैक करेगा बच्चों, मैं यहाँ पे एक काम कर लेता हूँ, मैं यहाँ पे, यहाँ पे मैं ब्रोमीन ले लेता हूँ, यहाँ पे मैं फ्लोरीन या ब्रोमीन ले लेता हूँ, ठीक है ना, कोई बात नहीं, यहाँ पे ब्रोमीन ले लेता हूँ, डोंट वरी अबाउट it. तो जिस पे रिएजेंट अटैक करेगा उसको मैं सबस्ट्रेट बोलूंगा और जो बनेगा उसको मैं बोलूंगा प्रोडक्ट। अब प्रोडक्ट कैसे बना वो भी बताऊंगा। सबसे पहले ये समझो, ये जो पूरा पार्ट है ना, इनको मैं मिला के बोलूंगा रिएक्टेंट। क्या आज सभी को ये बात क्लियर है कि रिएक्टेंट क्या होता है? जो भी एरो के इधर वाला पार्ट है बच्चों, उसको मैं रिएक्टेंट बोलूंगा। जो अटैक करेगा, जो एक्टिव स्पेसीज है, जो अटैक करेगा, फाइट करेगा, उसको मैं रिएजेंट बोलूंगा। जिस पे अटैक करेगा, जिस पे अटैक करेगा उसको मैं बोलूंगा बच्चों सबस्ट्रेट। सबस्ट्रेट, रिएजेंट, रिएक्टेंट, इन दोनों को मिलके रिएक्टेंट बोलूंगा। जो एक दूसरे के साथ रिएक्ट करेंगे उसको मैं बोलूंगा रिएक्टेंट। क्या आप सभी को इन तीन चीजों का मीनिंग क्लियर है? एक बार मैसेज करके बताओ।
जो अटैक करेगा वो रिएजेंट, जिस पे अटैक करेगा वो सबस्ट्रेट। बच्चों दोनों के दोनों को मिला के हम बोलेंगे रिएक्टेंट। थोड़ा आगे बढ़ते हैं अभी, चलो बहुत अच्छी बात है। अब थोड़ा मैकेनिज्म में सिखा देता हूँ आपको, एक मिनट हाँ। थोड़ा सा मैकेनिज्म सिखा देता हूँ, फिर आपको मजा आने लग जाएगा कि हमें एक्चुअल में किस तरह से पढ़ना है। बच्चों ये था मेरा क्लोरीन और ये ऐसे था। मान लो मेरे, मैंने रिएजेंट लाया H plus और Cl minus. अब आप बताओ यहाँ पे, यहाँ पे कौन अटैक करेगा, यहाँ पे कौन अटैक करेगा? यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे ब्रोमीन लगा दूँ मैं, हाँ तो बताओ सर Cl minus यहाँ पे अटैक करेगा या H plus attack करेगा? आप बताओ बच्चों, मैसेज करके बताओ खुद से, क्योंकि आप बोलोगे सर यहाँ पर तो सर पॉजिटिव चार्ज आएगा सर, सर ये इस पे आया नेगेटिव चार्ज, ये इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, इस पे आया पॉजिटिव चार्ज, तो सर ये इसके एंटी बॉन्डिंग में अटैक करेगा और बच्चों ये क्लोरीन ये ब्रोमीन निकल जाएगा इलेक्ट्रॉन लेके in the form of B R minus. तो आप मुझे बताओ, आप मुझे बताओ, देखो इस तरह से बनेगा और नीचे आपका आ गया क्लोरीन और क्लोरीन के साथ बाहर कौन चला गया आपका लिविंग ग्रुप ब्रोमीन। अब मजा आ रहा है सीखने में? अरे आप सीखने में मजा आ रहा है सर? न्यूक्लियोफाइल का अटैक हुआ न्यूक्लियोफिलिक सेंटर पे, देखो न्यूक्लियोफाइल का अटैक हुआ न्यूक्लियोफिलिक सेंटर पे, सर ब्रोमीन निकल गया और ब्रोमीन निकलने के बाद बी आर माइनस की फॉर्म में जैसे बाहर निकला, it is our leaving group, निकलने वाला लिविंग ग्रुप। अब आपको बताओ यहाँ पे कौन बचा है, H plus बचा है, तो आप बोलोगे सर अब ये इलेक्ट्रोफाइल जाके इस बी आर माइनस के साथ चिपक जाएगा, ये इलेक्ट्रोफाइल जाके बी आर माइनस के साथ चिपक जाएगा, एच बी आर बन जाएगा। और क्या आप सबको ये रिएक्शन कैसे होती है समझ में आया? इनका मैकेनिज्म सबको समझ में आया? एक आइडिया आ गई सबको, मैसेज करके बताओ। पूरा सीखने के बाद अब आपको समझ में आ रहा होगा कि सर इसका अटैक यहाँ पे क्यों होगा, ये टूट के क्यों जाएगा, समझ में आया सबको? इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल क्या होता है। तो देखो ये तो बस बेसिक लेक्चर था।